हेलो गाइस, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे common mistakes जो बहुत सारे लोग कर रहे हैं। अब यार क्या हुआ कि मैंने अपने चैनल को एनालाइज किया, काफ़ी दिनों से मैं एनालिसिस कर रहा हूँ अपने चैनल पे, कुछ कमेंट्स पढ़ रहा हूँ, इंस्टाग्राम पे देख रहा हूँ, टेलीग्राम पे देख रहा हूँ, तो बहुत सारे क्वेश्चंस लोग पूछ रहे हैं। अब क्वेश्चंस हैं जैसे मान लो कोई Project बना रहे हैं, हमारा Playlist देख रहे हैं, let's suppose कि हमारा, अ, Spring Boot का कोई Project बना रहे हैं, एग्जाम पोर्टल या फिर ब्लॉग एप्लीकेशन, तो उसमें जब कोई एरर आती है तो हमें ईमेल करते हैं या फिर टेलीग्राम पे हमें मैसेज करते हैं या फिर इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कर रखा है तो मैसेज करते हैं। बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस का मैं जवाब नहीं दे पाता हूँ, उसके लिए सॉरी। बट यार मैंने जो एनालिसिस किया उसके हिसाब से मैं आज ये वीडियो बनाने वाला हूँ और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। अगर आपके प्रोग्राम में एरर आ रही है, अब वो चाहे आप जावा में कोडिंग कर रहे हो, पाइथन में कोडिंग कर रहे हो या फिर सी में कोडिंग कर रहे हो, किसी भी टेक्नोलॉजी में कोडिंग कर रहे हो, बट अगर एरर आ रही है तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, या एरर आ सकती है फ्यूचर में भी, तब भी आपके लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए सबसे पहले डिस्कस करते हैं यार। लेकिन एक चीज मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि मैंने जब एनालिसिस किया यार तो उसमें 70% क्वेश्चंस एकदम जो हमसे पूछे गए हैं, जो एरर्स हमसे पूछे गए हैं, वो एकदम नॉर्मल और बेसिक एरर हैं। आप ध्यान नहीं देते हो इसलिए वो एरर्स आती हैं। उन एरर्स को बहुत आसानी से रिमूव किया जा सकता है। उसमें 30 कह सकते हैं या 20% टेक्निकल चीजें होती हैं जो हो सकता है कि किसी वजह से एरर आ रही हो, वो भाई हम लोग डिस्कस करेंगे। बट 70% हम आंख बंद करके कह सकते हैं कि हमसे जो क्वेश्चंस पूछे गए वो एनालिसिस के दौरान हमने पाया कि 70% क्वेश्चंस बहुत सिली मिस्टेक्स हैं। तो इसलिए मैं आप डिस्कस करने वाला हूँ कुछ क्वेश्चंस जो लोगों ने पूछे हैं जो बहुत सिली हैं। आप थोड़ा सा ध्यान दोगे तो ऐसी गलतियां नहीं करोगे। एंड बाद में कहते हैं कि सर आपका कोड नहीं चल रहा है, या सर आप एकदम सेम टू सेम मैंने आप जैसे कोड लिखा है और मेरा नहीं चल रहा लेकिन आपका चल रहा है, बट एक्चुअली इसमें गलती होती है। ठीक है, तो पहले आप गलती एक्सेप्ट करिए, चीज़ों को देखिए एंड then ध्यान दीजिए। ध्यान दोगे तभी एरर्स को सॉल्व करवाओगे। भाई ज़्यादा ज्ञान ना देते हुए चलते हैं और यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ कि एक्चुअली कौन-कौन सी गलतियां लोग कर रहे हैं। तो गाइस अगर सबसे पहली गलती की बात करें तो यहाँ पे हम आ गए हैं अपने वीएस कोड में। मैं यहाँ पे लिख के बता रहा हूँ, आप समझिएगा, लिख करके चीजें बता रहा हूँ। सबसे पहली गलती यार क्या करते हैं लोग, सबसे ज्यादा मुझे देखने को मिला, मतलब 3 4 5 केसेस ऐसे मुझे देखने को मिले जहां पे लोग कोड को गलत जगह पे लिख देते हैं। अब गलत जगह, जगह अगर आप लिखोगे कोड तो ऑब्वियस सी बात है कि वो आउटपुट भी गलती देगा एंड वो एक्सपेक्टेड रिजल्ट नहीं देगा। जैसे फॉर एग्जांपल, जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक इफ ब्लॉक है, ठीक है, ये ब्लॉक की कंडीशन है, ये ब्लॉक की कंडीशन है, और आपको यहाँ पे कुछ कोड बाहर लिखना था। सपोज आपको यहाँ पे डू फिल्टर करना था, do filter request and response करना था। अब इस कोड का मतलब अलग है गाइस, मतलब कहने का मतलब कि इस कोड का मतलब है कि अगर इफ चलता है या इफ नहीं चलता है उससे कोई मतलब नहीं है, ये वाला कोड चलेगा चलेगा, ये वाला कोड चलेगा चलेगा। बात समझिएगा, मतलब ये कोड इंपॉर्टेंट है दोनों केस में, इफ चले चाहे ना चले, तो ये कोड बाहर है। अब अगर आपने इस कोड को अंदर रख दिया है ब्लॉक, ये ब्लॉक इंपॉर्टेंट है, ये ब्लॉक इसीलिए तो भैया ब्रैकेट लगाते हैं, ये ब्लॉक है तो ब्लॉक इंपॉर्टेंट है ना।
तो इसीलिए तो ब्रैकेट लगाते हैं। तो अगर आपने डू फ़िल्टर अंदर रख दिया है तो फिर आपका एक्सपेक्टेड आउटपुट गलत होगा। अब आप ये ध्यान नहीं देते हो कि यार सर ने तो बाहर रखा है और सर का इसलिए प्रोग्राम चल रहा है और हमने गलती से, मैंने कहा आप जानबूझ के कर रहे हो, आपको वो चीजें ध्यान नहीं है, ध्यान नहीं है या गलती से हो जा रही है, that's a different thing, but आपका डू फ़िल्टर अंदर है और हमारा डू फ़िल्टर बाहर है। तो अगर आप कोड को गलत जगह पे लिखोगे तो 100% चांस है कि एरर आएगी ही आएगी या एक्सपेक्टेड रिजल्ट नहीं आएगा, क्योंकि ये डू फ़िल्टर तभी चलेगा जब ये ट्रू कंडीशन, ये कंडीशन ट्रू होगी, अदरवाइज ये कंडीशन फॉल्स होगी। सपोज आपने इसको उठा के यहाँ पे रख दिया, अब ये उठा के यहाँ पे रख दोगे तो जब ये कंडीशन ट्रू होगी तब ये डू फ़िल्टर होगा, बाकी केसेस में ये डू फ़िल्टर काम नहीं करेगा। सो आई होप आपको समझ में आया मैंने क्या कह रहा हूँ। तो आप गलत जगह पे अगर आप कोड लिख दोगे, भले ही आप मेरा कोड देख करके लिख रहे हो, देख करके लिख रहे हो, या आप खुद से कोड कर रहे हो, दैट्स अ डिफरेंट थिंग. कहीं से कोड लिख रहे हो, छाप रहे हो, बट अगर आप, अगर आप गलत जगह पे कोड लिखोगे तो आपका कोड एज एक्सपेक्टेड आउटपुट नहीं देगा। और ये बहुत सारे लोग ऐसी गलती कर रहे हैं। और एक्चुअली एक लोगों ने मुझे टेलीग्राम पे मैसेज किया था, उन्होंने कहा कि सर आप, आपका कोड और मेरा कोड एग्जैक्ट सेम है, बट प्रॉब्लम ये है कि हम जो कोड लिखे हैं वो नहीं चल रहा है और आप कोड लिखे हैं वो गलत, वो चल रहा है और हम जो कोड लिखे हैं वो कोड नहीं चल रहा है। अब यार मैंने कहा ऐसे कैसे हो सकता है। फिर बाद में थोड़ी देर बाद उन्होंने खुद से कहा कि सर मैंने एक मिस्टेक ढूंढ ली, ये जो डू फ़िल्टर है वो मैंने अंदर लिख दिया था इफ़ ब्लॉक. और लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कमेंट करके चले जाते हैं कि सर सेम मैंने कोड किया नहीं चल रहा है एंड मतलब वेस्ट ऑफ टाइम है ये वो, लेकिन गलती आप कर रहे होते हैं, ठीक है। सो ध्यान रखिए, एक ये मैंने पॉइंट आउट किया और काफी लोग ऐसी मिस्टेक्स कर रहे हैं। तो गाइस आप चीजों से सीखिए और आप कोड को गलत जगह पे मत लिखिए। आप अच्छे से अगर अच्छे जगह पे कोड लिखते हो तो ऑब्वियसली बात है कि कोड चलेगा, भाई कोड चलेगा, क्यों नहीं चलेगा। ओके, तो गाइस अब दूसरा पॉइंट डिस्कस करते हैं। गाइस बहुत सारे लोग क्या करते हैं, कोड में मिस्टेक्स कर, कर, कर देते हैं और उनको लगता है कि मैंने चीजें सेम लिखी हैं बट फिर भी गलतियाँ, हमारा कोड नहीं चल रहा है। अब कैसे मिस्टेक्स, वो मिस्टेक ऐसे कर देते हैं जैसे उन्होंने स्पेलिंग गलत की, एंड ज्यादातर मैंने देखा है कि लोग आइडेंटिफायर और कीवर्ड्स में लोगों को मतलब ही नहीं पता होता।
तो थोड़ा सा यहाँ पे एग्जांपल लेके समझते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर किसी ने क्लास बनाया है, क्लास बनाया है टेस्ट, और क्लास बनाया, अब क्लास एक कीवर्ड है, ये चीज़ आपको समझना पड़ेगा। जब आपने कोर जावा या सपोज आपने पाइथन में एक क्लास बनाया टेस्ट ऐसा करके, ठीक है, तो पाइथन जब आपने सीखा या फिर जावा जब आपने सीखा या JavaScript जब आपने सीखा, तो आपने वहाँ पे सीखा कि आइडेंटिफायर और कीवर्ड्स में क्या डिफरेंस है। अब अगर आप इस क्लास का सी कैपिटल कर दोगे तो क्या प्रोग्राम चलेगा? नहीं चलेगा। तो ये आपको पता होना चाहिए कि कौन सा कीवर्ड है, कौन सा आइडेंटिफायर है, कौन सी चीज़ को कहाँ यूज़ करना है, सेमीकोलन कहाँ लगाने हैं। इसी को तो सिंटेक्स बोलते हैं यार। आपने पूरा सब कुछ पढ़ लिया यार, लेकिन आप जब आप कोड एक्चुअल लिख रहे हो तब आपको वहाँ पे ये पता नहीं चल पा रहा है कि आ, ये नहीं पता चल पा रहा है कि आप जो इंट ले रहे हो यहाँ पे आप डबल नाम का एक वेरिएबल बना ले रहे हो ऐसे करके, तो कैसे बनेगा भाई। और बाद बाद जब एरर आ रही है तो फिर आपको वो चीज़ नहीं समझ में आ रही है, क्योंकि थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपके वीक है, मुझे कहना नहीं चाहिए बट कॉन्सेप्ट थोड़ा सा वीक है आपके, थोड़ा सा अच्छा से पढ़ो तो स्पेलिंग गलत एक होता है कि स्पेलिंग गलत है, अपने क्लास की स्पेलिंग गलत लिखी है, लेकिन मोस्ट ऑफ द लोग वो गलती नहीं करते हैं जो एकदम बिगिनर होते हैं, वो शायद वो गलती करें कि स्पेलिंग गलत लिख रखी है। अब अगर आप आईडीज़ वगैरह यूज़ करते हो तो स्पेलिंग गलत, गलत होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं, बट ये गलती लोग करते हैं अभी भी।
और मैंने दो चार लोग को देखा है जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर ये है ये है मेरा कोड नहीं चल रहा और हमारा और आपका कोड एग्जैक्ट सेम है बट फिर भी नहीं चल रहा, बट वो स्मॉल की जगह कैपिटल यूज़ कर ले रहे हैं, कैपिटल की जगह स्मॉल यूज़ कर ले रहे हैं, तो ये प्रॉब्लम है और आप फिर समझ नहीं पाते हो और आईडीज़ की इतनी हेल्प ले नहीं पाते हो। तो या तो आप इतना एक्सपीरियंस नहीं हो, या तो अगर आप एक्सपीरियंस हो तो उस उन चीज़ों पे आप ध्यान नहीं दे रहे हो। आई होप आप समझ पा रहे हो मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके, सो अब बात करते हैं नेक्स्ट। अब यहाँ पे दो चीज़ें मैंने बताई, लेकिन हो सकता है आपको लगता हो कि दो चीज़ें, आप अगर वीडियो देख रहे हो हमारी तो हो सकता है कि आपको लग रहा हो कि ये बहुत बेसिक चीज़ है, बट ट्रस्ट मी बहुत सारे लोग ऐसे मिस्टेक्स कर रहे हैं। अभी सेवेंटी परसेंट से ज़्यादा लोग हमारे चैनल पे तो कर ही रहे हैं, क्योंकि आप किसी भी कमेंट सेक्शन में जाके देख लीजिए, कोड ये कमेंट ज़रूर होगा कि सर आपका कोड और हमारा कोड सेम है बट एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है। कुछ जेन्युइन रीजन है, वो मैं लास्ट में बात करूँगा। अब एक्सेप्शन जनरेट होती है बहुत कॉमन रीजन वजह से, तो एक्सेप्शन की प्रॉब्लम बहुत लोग को आती है, बहुत लोग ध्यान नहीं देते हैं ये एक्सेप्शन क्यों आती है। तो थर्ड पॉइंट मैं ये डिस्कस करने वाला हूँ कि यार एक्सेप्शन प्रॉब्लम को आप समझिए और उसको समझ करके आप बहुत आसानी से अपने एरर्स को हटा सकते हो। मैक्सिमम लोग ये वाली थर्ड वाली कंडीशन में ज़्यादा, थर्ड वाली सिचुएशन में ज़्यादा फंसते हैं। जैसे मैं दिखाता हूँ आपको, जैसे फॉर एग्जांपल एक्सेप्शन आती है नल पॉइंटर एक्सेप्शन, बहुत बार नल पॉइंटर एक्सेप्शन आती है, बहुत बार नल पॉइंटर एक्सेप्शन। तो मैं लिखता हूँ नल पॉइंटर एक्सेप्शन, मैक्सिमम बार ये एक्सेप्शन आती है, लेकिन लोगों को एग्जैक्टली पता ही नहीं होता कि नल पॉइंटर एक्सेप्शन क्यों आ रही है, किस वजह से आ रही है। हालांकि इनकी डेफिनेशन पता है, अगर आपसे कोई कोई उनसे पूछता है कि नल पॉइंटर एक्सेप्शन क्या होती है तो बता देंगे, लेकिन नल पॉइंटर एक्सेप्शन आती है और वो उसको सॉल्व नहीं कर पाते। मैं बताता हूँ बहुत लोग को, मैंने सर्वलेट की सीरीज़ बनाई थी यार, मैंने सर्वलेट की सीरीज़ बनाई थी। अब सर्वलेट के अंदर हमने प्रोजेक्ट कराए थे या हमने बहुत सारी सीरीज़ बनाई है। तो उसमें क्या होता है कि सर्वलेट में एग्जाम्पल बता देना, ये रियल प्रॉब्लम है जो एक लोगों ने हमें ईमेल किया था। एक्चुअली सर्वलेट में हम लोग डेटा भेजते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पे डेटा भेजते हैं, बहुत आसानी से डेटा डेटा चला जाता है, मतलब क्लाइंट से हम लोग डेटा भेजते हैं फॉर्म में। तो लेट सपोज हमने डेटा भेजा फॉर्म पे, तो कैसे भेजते हैं आप, आप ये चीज़ समझिएगा। हम क्या करते हैं, हम एक फॉर्म बना देते हैं फॉर्म, एंड यहाँ पे हम देते हैं एक्शन, और एक्शन में देते हैं सर्वलेट का यूआरएल पैटर्न। तो हमने लिखा सर्वलेट, ठीक है, एंड then हमने यहाँ पे फील्ड्स बना दिया। अब मैं आपको बहुत अच्छे अच्छे से चीज़ समझा रहा हूँ, बस आप समझिएगा। ऐसे ही आप पाइथन में भी ऐसा ही JavaScript में सेम करते हैं, ठीक है। एंड यहाँ पे हम बनाते हैं इनपुट टाइप। अब टाइप में ये फॉर्म किस टाइप का है, तो सबसे पहले सपोज ये टेक्स्ट है, फॉर्म टेक्स्ट है, एंड then दो इंपॉर्टेंट फील्ड्स हैं यहाँ पे। एक तो नेम, इस फील्ड का नाम क्या होगा, नाम ऐसा समझ सकते हो कि इस फॉर्म के अंदर मल्टीपल फील्ड्स हैं, तो ये उसका यूनिक आइडेंटिफायर है। जब आप सर्वर डेटा निकालोगे तो इसी नाम को यूज़ करोगे। तो नाम सपोज हमने दे दिया user name, user user name, ठीक है। एंड then एक होती है वैल्यू, वैल्यू वैल्यू ये हमें बताती है कि एक्चुअली इसकी वैल्यू क्या है। तो ये वैल्यू दे भी सकते हो आप, अगर जो वैल्यू दोगे तो बाय डिफॉल्ट वैल्यू रहेगी, अदरवाइज ये वैल्यू यूजर टाइप कर देगा, तो टाइप टाइप करेगा एक्चुअली वही वैल्यू। अब बात करते हैं कि वैल्यू, अब हम बात करते हैं कि कैसे हम गेट करते हैं सर्वलेट पे। तो सर्वलेट पे गेट करने के लिए सबसे पहले क्लास सर्वलेट बनानी होती है और हमारे पास डू पोस्ट डू गेट ऐसे करके मेथड होता है। तो वहाँ पे हमें एक दो ऑब्जेक्ट मिलते हैं, एक रिक्वेस्ट और एक रिस्पॉन्स। अब मैं एकदम कंप्लीट कोड नहीं लिख रहा हूँ, बट दो ऑब्जेक्ट मिलते हैं। रिक्वेस्ट की हेल्प से हम लोग डेटा फेच कर सकते हैं, रिस्पॉन्स की हेल्प से हम लोग डेटा वापस भेज सकते हैं। तो अब क्या है कि हमें लिखना है request dot get parameter, पैरामीटर एंड यहाँ पे एक्चुअली आपको अपनी फील्ड का नाम लिखना है जिस फील्ड का डेटा फेच करने वाले हो। तो हमारी फील्ड का नाम तो यही है यूज़र नेम, तो हम ये यूज़र नेम यहाँ पे लिखेंगे। तो मैक्सिमम लोग को तो पता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो यहाँ पे नाम गलत लिख दे रहे हैं और गलत लिखने की वजह से जो इसका रिटर्न टाइप है वो एक्चुअली हमेशा स्ट्रिंग होता है और इस स्ट्रिंग में नेम आ रहा होता है। अभी तक तो फिर भी दिक्कत नहीं है, अगर आप प्रिंट कर रहे हो तो नल प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अब क्योंकि आपने यहाँ पे यूज़र नेम था और यहाँ पे आपने नेम यूज़ कर लिया, दैट मीन्स कि ऐसी कोई फील्ड ही नहीं है जो जिसकी वैल्यू आप फेच करने की कोशिश करो तो ये रिटर्न करेगा नल। लेकिन अभी भी कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जब आप नेम पे लेंथ निकालने की कोशिश करोगे तब प्रॉब्लम आ गई और तब जनरेट होगी नल पॉइंटर एक्सेप्शन, तब जनरेट होगी नल पॉइंटर एक्सेप्शन। या फिर आप कोई भी मेथड यूज करना चाहोगे इस वाले ऑब्जेक्ट पे जिसकी वैल्यू नल है, उस केस में बहुत प्रॉब्लम होगी और नल पॉइंटर एक्सेप्शन आएगी और आप फिर पता नहीं लगा पाओगे नल पॉइंटर एक्सेप्शन क्यों आ रही और आपने गलती क्यों की है, क्योंकि आपने यहाँ पे यूजर नेम यूज़ किया था, आप यहाँ पे यूजर नेम यूज़ करो। मैंने सिर्फ यहाँ पे एक यूज़ केस समझाया है। ऐसे करके हम जब Project हमने बनाया तो बहुत सारे फील्ड्स लिए थे, बहुत सारे फॉर्म को यहाँ से वहाँ पे भेजा, फॉर्म के वैल्यूज़ को, फॉर्म को यहाँ से सर्वलेट भेजा, सर्वलेट से एक से दूसरे जगह पे भेजा। तो जब भी कोई एट्रीब्यूट सेट कर रहे हो जिस की की हेल्प से, उसी की, उसी की की हेल्प से आप वैल्यू को फेच भी तो करोगे यार। तो ये चीज़ समझिए। ऐसा करके बहुत सारे प्रॉब्लम है। बहुत सारे लोग अभी अभी रिसेंटली मैं ईमेल चेक कर रहा था तो वहाँ पे बहुत सारे लोग मैप क्रिएट कर दे रहे हैं। लेट सपोज मैप क्रिएट कर दिया एंड मैप में new hash map, hash map and यहाँ पे हैश मैप में डेटा ऐड कर दिया। सपोज हमने ऐड कर दिया पुट डॉट पुट, और पुट में हमें दो चीज़ पास करनी की, तो हमने की में नेम पास कर दिया या यूज़र नेम पास कर दिया एंड वैल्यू में हमने पास कर दिया Durgesh. ओके, Durgesh पास कर दिया। अब जब फेच करना होगा, अब आपको ये चीज़ समझना है कि this is actually key and this is actually value. अब आपको ये समझना है, तो अगर आपको फेच करना होगा तो आप ऐसे फेच करोगे ना, मैप डॉट गेट, और गेट में आप पास करोगे की, तो की में आपको यूजर नेम ही पास करना है, क्योंकि आपने रखा तो ऐसे ही था, की की वैल्यू यूजर नेम थी और की, की की एक्चुअल वैल्यू थी यूजर नेम और वैल्यू की एक्चुअल वैल्यू थी Durgesh. तो जब आप ये निकालोगे तो आपको ये चीज़ मिलेगी। तो ये चीज़ याद रखिए भाई कि आप किस की की वाइज डेटा को स्टोर कर रहे हो, उसी की वाइज डेटा को फेच भी करिए। अगर आप की की वैल्यू गलत यूज़ करोगे तो नल आएगा, नल आंसर आएगा और नल के बाद फिर आउटपुट आपका गलत आएगा। ओके, सो ये चीज़ आप ध्यान रखिए। तो गाइस अगर वीडियो में आगे बढ़े तो एग्जैक्टली जैसे हमने यहाँ पे आपको बताई एरर के बारे में, एग्जैक्टली वैसे ही और भी एरर्स लोग करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे आउट ऑफ बाउंड एक्सेप्शन बहुत बार जनरेट होती है, दैट मीन्स आपके पास एरे है और आप ऐसे इंडेक्स की वैल्यू एक्सेस करने की कोशिश कर रहे हो जो आगे है या नेगेटिव इंडेक्स में जा रहे हो या आप आउट ऑफ बाउंड इंडेक्स में जा रहे हो। इसी तरह स्ट्रिंग की केस में होता है। तो जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास जो एरे है उसमें तीन ही वैल्यूज़ हैं, एक दो तीन। तो पहली जो वैल्यू है फर्स्ट ये वाली वैल्यू वो जीरोथ इंडेक्स पे, फर्स्ट इंडेक्स पे, सेकंड इंडेक्स में। तो अगर आप फेच कर रहे हो तो याद रखो कि जीरो, वन एंड टू ही इंडेक्स हो सकता है। अब आप चाहे लूप आई को यूज़ कर रहे हो, चाहे आप जे को यूज़ कर रहे हो, चाहे आप मैनुअली इंडेक्स को रख रहे हो, लेकिन वहाँ पे इंडेक्स के अंदर ही वैल्यू होनी चाहिए। अगर इंडेक्स के बाहर वैल्यू है तो array index out of bound generate होगा और ये आपको चीज़ समझनी पड़ेगी। ऐसा नहीं कि तुक्के में काम हो जाएगा, अदरवाइज एरर आएगी बड़े प्रोजेक्ट्स में, प्रोजेक्ट्स में तो प्रॉब्लम होगी। ओके, इसी तरह और भी बहुत सारे यूज़ केसेस हैं, जैसे मैं, जैसे मैंने बताया कि सर्वलेट से वैल्यू फेच कर रहे हो या मैप से वैल्यू फेच कर रहे हो, तो वहाँ पे आपको देखना है जो, जो की आपने यूज़ की वही की आपको यूज़ करना है। और इवन जावा एडवांस में तो बहुत सारे आप ऐसे मिस्टेक्स कर रहे हो, बहुत सारे लोग भेज रहे हैं। सेशन के एट्रीब्यूट को सेट करने के लिए रिक्वेस्ट के एट्रीब्यूट को सेट करके गेट करते हैं तब एरर आती है। इवन हम फॉर्म से डेटा निकालते हैं, पैरामीटर्स की हेल्प से फेच करते हैं वैल्यूज, तब एरर आती है। तो ये सारी एग्जैक्टली बहुत सिंपल सिंपल मिस्टेक्स हैं जो लोग करते हैं और मुझे नहीं लगता मतलब कि ये मिस्टेक्स, ऐसे मिस्टेक्स करनी चाहिए। ओके, चलो अब थोड़ा सा बात करते हैं स्प्रिंग बूट वगैरह के बारे में बात कर लेते हैं, क्योंकि स्प्रिंग बूट की बहुत सारी वीडियोस भी है तो बहुत सारे लोग बनाते भी हैं प्रोजेक्ट, एंड फिर उसी बहुत सारे लोग में जब बहुत सारे लोग उसकी वीडियो को फॉलो करते हैं तो बहुत सारी एरर भी आती है। ध्यान से देखिए, जैसे लोग कॉन्फ़िगर कर रहे हैं, लोग अब डेटाबेस कॉन्फ़िगर कर रहे हैं तो डेटाबेस स्प्रिंग बूट में कॉन्फ़िगरेशन, डेटाबेस की कॉन्फ़िगरेशन होती है प्रॉपर्टीज फाइल में कि आप वहाँ पे कीज डिफाइन कर दिए, उन की को यूज़ करके स्प्रिंग बूट अपने आप से डेटाबेस को, डेटाबेस में, डेटाबेस को यूज़ करके और आपका डेटा सोर्स कॉन्फ़िगर कर देता है। तो कीज़, बहुत सारे लोग कीज़ गलत लिख देते हैं या कीज़ प्रेजेंट ही नहीं होती हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल हमें यूआरएल कॉन्फ़िगर करना है, यहाँ पे हमें यहाँ पे यूआरएल कॉन्फ़िगर करना है, तो यूआरएल वैल्यू पता प्रेजेंट तो होनी चाहिए यहाँ पे। तो यूआरएल वैल्यू एक्सेप्शन देखोगे, कंसोल चेक करोगे तो बताएगा कि भैया यूआरएल आपने गलत कर रखा है, तो आप यूआरएल सही करो, या यूज़र नेम गलत है या पासवर्ड गलत है या पासवर्ड गलत है, तो ये सब चीज़ आप चेक करो, क्रॉस चेक करो और एक्सेप्शन उसी हिसाब से जनरेट होती है। ओके, सो अगर आपने कीज़ गलत लिख रखी है, कीज़ की वैल्यू गलत लिख रखा है, या कीज़ जैसे आपने spring dot security dot spring dot security dot name या यूज़र नेम ऐसा करके गलत लिख रखा है, तो अब ऐसी बात है कि ये की यूज़ कर रहा है स्प्रिंग बूट एंड इस की का नाम ही आपने गलत लिख रखा है और नाम गलत रखा है तो वैल्यू नहीं पहुंच रही और एक्सेप्शन आएगी आएगी। तो थोड़ा सा अवेयर रहिए और दिमाग खोल के कोडिंग करिए, हंड्रेड परसेंट आपकी गलती नहीं होगी। गलती हो भी जाती है तो एक्सेप्शन से आप उसको पता लगा लगा सकते हो। ओके, अच्छा एक एक्सेप्शन और बहुत ज़्यादा आती है, एक एरर और बहुत ज़्यादा आती है, जैसे जैसे बहुत लोग अब क्योंकि डिपेंडेंसी इंजेक्शन स्प्रिंग का रूल है भाई, मतलब स्प्रिंग फॉलो करता है, तो हम लोग most of the case auto wired कर देते हैं, ऑटो वायर्ड कर देते हैं। लेकिन जैसे फॉर एग्जांपल आपने यहाँ पे एक यूजर सर्विस है ऑटो वायर कर दिया, यूजर सर्विस सर्विस आपने ऑटो वायर कर दिया, लेकिन अब आपको समझना ये होगा गाइस कि आपने ये चीज़ों को ऑटो वायर तो कर दिया, बट इस सर्विस के अंदर ऑब्जेक्ट आने के लिए दो चीज़ इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले इस ये अगर इंटरफेस है, अगर ये इंटरफेस है तो इसकी इंप्लीमेंटेशन क्लास होनी चाहिए, तो आपके पास इंप्लीमेंटेशन क्लास है, साथ ही साथ में वो implementation class as a bean component होना चाहिए, एज अ स्प्रिंग कंपोनेंट या स्प्रिंग बीन होना चाहिए। तो जब आपने सर्विस की इंप्लीमेंटेशन बनाई है, क्लास यूजर सर्विस इम्पल जब आपने बनाई है जो कि इम्प्लीमेंट्स इम्प्लीमेंट्स कर रहा है यूज़र सर्विस को, उस केस में याद रखिए कि आप इसके ऊपर या तो आपने कंपोनेंट यूज़ किया हो, इसको एज अ स्प्रिंग कंपोनेंट बनाया हो, या तो आपने इसको सर्विस यूज़ किया हो, या तो आपने इसको रेपोजिटरी यूज़ किया हो, जिस हिसाब से करना चाह रहे हो। लेकिन वो जब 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 स्प्रिंग कंटेनर को पता होगा कि ये जो क्लास है वो इसकी, ये वो as a container as a component declare है, तो वो इसको एज अ बीन क्रिएट कर देगा एंड then वो ऑटो वायर होगा। ये चीज़ याद रखिएगा। तो ये चीज़ें अगर आपने नहीं बनाई, अगर आप इसको इंप्लीमेंट करना भूल गए तो इंटरफेस की यार इंप्लीमेंटेशन ही नहीं अवेलेबल है, एक्सेप्शन आएगी। अवेलेबल है लेकिन आपने उसको एनोटेट नहीं किया, उसको एज अ कंपोनेंट नहीं डिक्लेयर किया, तब भी एक्सेप्शन आएगी। अगर बीन नहीं अवेलेबल है तब भी इंजेक्ट नहीं हो पाएगा। तो ये गलती बहुत सारे लोग करते हैं एंड बहुत सारे लोग करते हैं, मतलब हाँ, अगर मैं आपको दिखाऊंगा तो बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि सर यहाँ पे एरर आ रही है, यहाँ पे एरर आ रही है, बट वो वो एक्चुअली बीन अवेलेबल ही नहीं होती, ऑटो वायर कर रहे होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल एक यूज केस और मैं बताता हूँ। जैसे एग्जांपल आपको bcrypt password encoder, password encoder चाहिए, पासवर्ड इनकोडर चाहिए, पासवर्ड पासवर्ड इनकोडर चाहिए, इनकोडर चाहिए किसमें? जब आप स्प्रिंग सिक्योरिटी करते हो तो वहाँ पे बीक्रिप्ट पासवर्ड इनकोडर चाहिए होता है, दैट मीन्स पासवर्ड इनकोडर चाहिए होता। तो एक्चुअली इसकी बीन ही नहीं क्रिएट करते हैं लोग, पासवर्ड इनकोडर को ऑटो वायर कर रहे थे। अब खुद आप सोचो कि ऑटो वायर अगर आप कर दोगे ऐसे नॉर्मली तो होगा क्या? नहीं होगा, क्योंकि उसकी बीन नहीं डिक्लेयर। तो आप पहले जाइए उसकी बीन डिक्लेयर करिए, ठीक है, देन आप कर सकते हो। तो ऐसे करके कुछ बहुत सारी बेसिक्स मिस्टेक है जो आप लोग कर रहे हो, तो मैंने सोचा एक वीडियो बना देते हैं। पहले मैंने थोड़ा सा एनालाइज किया चैनल्स को, ठीक है। अब गाइज यार एक बात, एक, एक थोड़ी सी बात और हमें करनी है कि हर केस में ऐसा नहीं कि सिली मिस्टेक्स हो, ऐसा करके बहुत सारे मिस्टेक्स हैं। ये तो मैंने कुछ कॉमन जो हमें दिखी वो हमने यहाँ पे आपको बताई है, लेकिन बहुत सारी जेन्युइन मिस्टेक्स भी हो सकती हैं। जेन्युइन मिस्टेक्स जो जिससे सच में लोग परेशान हो सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ कैसे। जैसे फॉर एग्जांपल कोई वर्जन प्रॉब्लम हो गई, कोई वर्जन प्रॉब्लम हो गई, version problem, version problem, version problem होती है क्योंकि कुछ हमने जो वीडियोस बनाई वो ऑलमोस्ट छः साल, छः महीना हो गया, एक साल हो गया, दो साल हो गया, लेकिन उसमें उसके अंदर कॉन्सेप्ट हम लोगों ने सही पढ़ा है, कोई दिक्कत नहीं है, बट एक्चुअली उस पर उसको मैंने इंप्लीमेंट किया कॉन्सेप्ट को पुराने वर्जन पे। अब कॉन्सेप्ट को इंप्लीमेंट हम लोगों ने पुराने वर्जन पे किया है, बट अभी नया वर्जन आ गया, तो उसमें क्या है, कुछ ब्रेकिंग चेंजेस हो गए। जैसे फॉर एग्जांपल अब स्प्रिंग सिक्योरिटी थ्री में, Spring Security six that means Spring Boot three में अब क्या हो गया कि अब आपको स्प्रिंग सिक्योरिटी कॉन्फ़िगर दूसरे तरीके से करनी है, और पहले दूसरे तरीके से करते थे, कॉन्सेप्ट सब सेम है। कहने का मतलब सिक्योरिटी कॉन्फ़िगर होगा, उसमें ऑथराइजेशन ऑथेंटिकेशन सब एक ही जैसा होगा, बट तरीका थोड़ा सा चेंज हो गया कि भैया पहले एक्सटेंड कर लेते थे, अब डायरेक्टली आपको बीन बनाना है, उसके अंदर करना वही है। अब वर्जन बदला तो हल्का सा चेंजेस हुआ। अब वहाँ पे अगर आप परेशान होते हो तो समझ में आता है कि यार हमने जिस तरह कोड दिखाया है उस तरह से आपका काम नहीं हो रहा, तो समझ में आता है कि भैया हाँ आ, मतलब हो सकता है, बट फिर भी आप थोड़ा सा डॉक्यूमेंटेशन लोगे, फॉलो करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो कोशिश करो कि जो हमने वर्जन यूज़ किया अभी वही वर्जन यूज़ करो। अगर आप दूसरा वर्जन यूज़ करते हो तो आप ऊपर नीचे आगे पीछे के वीडियोस देखो, मैंने कहीं ना कहीं बताया होगा, एड्रेस किया होगा उस चीज़ को। जैसे अभी मैंने स्प्रिंग सिक्योरिटी की एक वीडियो बना दी, उसमें मैंने सब चीज़ बता दिया कि यार ये प्रॉब्लम है पुरानी वीडियोज़ में, ऐसा हमने यूज़ किया, सब चीज़ मैंने ब्रेकिंग चेंजेस वगैरह बता दिया। तो मैं कह रहा हूँ कि कुछ चेंजेस कुछ चेंजेस या कुछ चेंजेस किए जाते हैं, वर्जन बैकवर्ड कंपेटेबिलिटी नहीं सपोर्ट होती है, तो उस वजह से भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। तो उसको माना जा सकता है कि जेन्युइन प्रॉब्लम्स हैं। बट यहाँ पे जो कुछ प्रॉब्लम्स मैंने डिस्कस किए हैं वो प्रॉब्लम्स एकदम बेसिक प्रॉब्लम है, वो नहीं आप करो तो मुझे लगता है ज़्यादा बेटर है। बट आप अगर ऐसे प्रॉब्लम्स करके फिर आप मैसेज करते हो, फिर आप कहते हो कि सर आपने जैसा कोड लिखा मेरा नहीं चल रहा है, वीडियो देखना टाइम वेस्टेज है, सो दैट्स दैट्स नॉट मतलब टॉलरेबल, वो नहीं टॉलरेट किया जा सकता कि आप एक तो अपनी गलती कर रहे हो, फिर मान रहे हो, फिर दूसरे को बोल भी रहे हो कि ऐसा बंदा कर रहा है, ठीक है। सो आप ध्यान रखिए कोडिंग करते समय, और एरर आ रही है तो एक्सेप्शन को देखिए क्या एक्सेप्शन आ रही है, किस वजह से एक्सेप्शन हो सकता है। हो सकता है कि एपीआई आपने लगाई हो, इंप्लीमेंटेशन नहीं लगाया हो, तो इंप्लीमेंटेशन बताएगा ना क्लास नहीं मिल रही है, तो आप जाके इंप्लीमेंटेशन लगाओ और आपका काम हो जाएगा। सो आई होप ये वीडियो बनाने का आपको मकसद या मुझे आपको मकसद समझ में आ गया होगा कि आप थोड़ा ध्यान से कोडिंग करिए एंड बेसिक्स मिस्टेक्स अवॉइड करिए कि भैया कम से कम बेसिक्स मिस्टेक हो, जो मिस्टेक तो सबसे होती है, मिस्टेक से ही लोग सीखते हैं, बट जितना ज़्यादा कम मिस्टेक्स होंगी बेसिक वाली, जेन्युइन मिस्टेक्स को बिल्कुल आप पूछिए, मैसेज करिए, बट ऐसे मिस्टेक्स करोगे फिर आप कहोगे सर रिप्लाई नहीं करते, ये नहीं करते, वो नहीं करते, तो दैट्स नॉट अ टॉलरेबल, नहीं टॉलरेबल है या टॉलरेबल क्या मतलब भाई क्या ही बताएं आप, क्या आंसर है, ठीक है। छोटी छोटी मिस्टेक्स हैं, नहीं करोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके, सो आई होप आपको समझ में आएगा। और अगर आपको ऐसे वीडियो चाहिए थोड़ा एनालिसिस वाली या फिर जो कॉमन प्रॉब्लम है सबकी, तो आप कमेंट कर लीजिए, मैं ऐसे वीडियोस लाता रहता हूँ। और कमेंट करके अपना नाम और आप कहाँ से हो जरूर से बताइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। और हाँ, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए। Bye bye.